दोस्तों आपको बताना चाहूँगा कि कोरोना वायरस की वजह से जितनी भी कार कंपनीज हैं वो ये प्रेफर कर रहे हैं कि ऑनलाइन इवेंट्स किया जाए, क्योंकि इस टाइम सेफ नहीं है फिजिकल इवेंट्स करना। और देखिए इसी वजह से आपको बता दूं कि किया जो है वो भी अपनी सोनेट के जो इवेंट करने वाली है 7 अगस्त को, वो भी पूरी तरीके से ऑनलाइन करेगी। अब देखिए ये जो ऑनलाइन इवेंट्स होते हैं इसको पहले ही कंपनीज रिकॉर्ड कर लेती हैं पूरी तरीके से और फिर जो भी स्पेसिफाइड डेट होती है उस दिन रिलीज कर देती हैं। तो कुछ इस तरीके से पूरा सिनेरियो रहता है इसका। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको बताना चाहूंगा कि किया सोनेट का जो 7 अगस्त को इवेंट होने वाला है उसकी रिकॉर्डिंग अभी से स्टार्ट हो गई है और इसी रिकॉर्डिंग के दौरान हमारे पास किसी ने एक स्पाई शॉट भेजा है जो कि इंस्टाग्राम से हमें मिला है देखने को। इसमें हमें किया सोनेट का जो फ्रंट है और साइड प्रोफाइल आगे की वो पूरी तरीके से एकदम क्लियर दिखाई दे रही है। हालांकि इमेज उतनी क्लियर नहीं है, उतनी ज़्यादा डिटेल्स हमें नहीं देखने को मिल रही है, लेकिन फिर भी हमें पूरी तरीके से क्लियर दिखाई दे रहा है कि इसमें आपको कैसा मोटा मोटा एकदम डिजाइन देखने को मिल जाएगा। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का autowhizz पे। मेरा नाम है हर्षित और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं किया सोनेट के बारे में। और मेरे पास हैं इससे रिलेटेड दो नए अपडेट्स, बहुत ही इंटरेस्टिंग अपडेट्स हैं, वो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। इसके अलावा आपको सारी डिटेल्स इसके बारे में बताऊंगा कि आपको इसमें क्या क्या मिलने वाला है, फीचर वाइज, इंजन वाइज, सारे ओवरऑल सब बातें करेंगे हम लोग। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो चलिए फाइनली अब वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना किसी इंतजार के। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे आप सबसे पहले देख सकते हैं हमारे पास ये जो स्पाई शॉट आया है इसमें सबसे नोटिसेबल चीज़ आप ये देख सकते हैं कि हमें इंडिया का पीछे मैप दिखाई दे रहा है, जिससे ये पूरी तरीके से एकदम क्लियर है कि ये जो एड बन रहा है, ये जो एडवर्टीजमेंट बनाया जा रहा है, ये पूरी तरीके से इंडिया वाली ही सोनेट के लिए है। और इसके अलावा हमें दूसरी जो मेन चीज़ देखने को मिल रही है वो किया सोनेट का फ्रंट पोर्शन है, वो पूरी तरीके से देखने को मिल रहा है। इसके अलावा एक चीज़ आपको और मेन बता देता हूँ, ये जो किया सोनेट हमें इस स्पाई शॉट में देखने को मिल रही है ये पूरी तरीके से प्रोडक्शन रेडी मॉडल होने वाला है। तो अगर इसके बारे में कुछ डिस्कस किया जाए तो ओवरऑल अगर बात करी जाए तो पहले तो आपको बता दूं कि उतनी इमेज क्लियर नहीं है तो हमें डिटेल्स उतना साफ नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन ओवरऑल फिर भी अगर डिस्कस किया जाए इसके डिज़ाइन के बारे में तो सबसे पहले आपको बताऊँ कि हमें इसमें जो बोनट है वो काफ़ी बढ़िया सा स्कल्प्टेड बोनट मिल जाएगा देखने को, एंगुलर लाइन्स हमें देखने को उस पर मिलेंगी। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि टाइगर नोज ग्रिल जो है वो हमें देखने को मिल रही है। इसके अलावा जो इसके हेडलाइट्स हैं वो काफ़ी बढ़िया से देखने को लग रहे हैं हमें। अब देखिए इसके अलावा आपको बताना चाहूँगा कि इसके जो LED DRLs हैं वो आपको इसकी हेडलाइट असेंबली में ही देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा हेडलाइट के आप जस्ट नीचे देख सकते हैं कि फॉग लाइट्स दे रखी हैं। फॉग लाइट्स के जस्ट पड़ोस में आप देखेंगे तो आपको काफ़ी बढ़िया से सिल्वर कलर से ढके हुए एयर इंटेक्स देखने को मिल जाएंगे और नीचे वाली जो आपको ग्रिल देखने को मिल जाएगी वो पूरी तरीके से एयर इंटेक के लिए बनाई गई है। इसके अलावा उसके जस्ट ऊपर आप टाइगर नोज ग्रिल देख पा रहे होंगे और टाइगर नोज ग्रिल के ऊपर बोनट के ऊपर आप बीच में देख पा रहे होंगे किया की ब्रांडिंग। तो ये सारी चीज़ें हमें इसमें देखने को मिल रही हैं। फ्रंट पोर्शन की अगर बात करी जाए, अब देखिए साइड पोर्शन की अगर बात करी जाए तो सबसे पहले हमें इसमें व्हील आर्च देखने को मिल रहा है जो पूरी तरीके से राउंड देखने को मिल रहा है, उसके ऊपर बॉडी क्लैडिंग दी है। और यहाँ पे आपको बता दूं कि बॉडी क्लैडिंग जो है वो पूरी आपको ऑल अराउंड ये सोनेट है इसमें देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा देखिए अगर आप इसके अलॉय व्हील्स पे ध्यान देंगे तो वो काफी अच्छे लग रहे हैं। हालांकि इस डिजाइन के अभी तक हमें अलॉय व्हील्स देखने को मिले नहीं थे kia sonet के जितने भी टीजर आए हैं। अब ये वाले जो है डिजाइन काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग लग रहा है हमें। इसके अलावा जो ORVMs हैं हमें वो भी थोड़े से दिख रहे हैं और ORVMs के अंदर ही शायद टर्न इंडिकेटर भी दे रखा है जो कि साफ विजिबल है मेरे ख्याल से। इसके अलावा ज़्यादा कोई ऐसे एलिमेंट्स है नहीं जो कि जिसके बारे में डिस्कस किया जाए। एक चीज़ और आपको बताना चाहूँगा कि इसमें आपको रूफ रेल्स भी देखने को मिल जाएंगे जो कि सिल्वर कलर के मेरे ख्याल से दिख रहे हैं। तो दोस्तों ये तो ओवरऑल हुई बात इसके डिजाइन के बारे में जो कि हम ऑलरेडी कई बार कर चुके हैं, लेकिन एक बार फिर से आपको रिमाइंडर के तौर पर ये सारी चीज़ें मैंने आपको फिर से एक बार बता दी हैं। यहाँ पे दोस्तों आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि इसके इंटीरियर से रिलेटेड हमारे पास एक नया स्पाई शॉट आया है जिसमें इसके बेस वेरिएंट का हमें पूरी तरीके से फ्रंट जो इंटीरियर है, डैशबोर्ड का पूरा पार्ट, वो पूरा एकदम क्लियर देखने को मिल रहा है, जो कि मैं आपके साथ कल शेयर करूंगा, क्योंकि ये जो स्पाई शॉट है उसका वो हमारे पास काफ़ी लेट में आया है, इस वजह से वीडियो बनाना थोड़ा सा मुश्किल हो जा रहा है। तो दोस्तों ये तो था पहला kia sonet से रिलेटेड अपडेट जो मैं आपको देना चाह रहा था। अब अगर बात करी जाए दूसरे अपडेट के बारे में तो यहाँ पे मेरे पास एक और स्पाई शॉट है जिसमें आप साफ तौर पर kia sonet का ऑरेंज कलर में देख पा रहे होंगे, जो कि एकदम सेम आपको किया की सेल्टॉस में जैसा देखने को ऑरेंज मिलता है वैसा ही है। देखिए दोस्तों आप जो स्पाई शॉट देख पा रहे होंगे अभी अपनी स्क्रीन पर, उसमें काफी बढ़िया सा इसका बोनेट आपको देखने को मिल जाएगा। जैसा कि मैं कह रहा था कि काफी एंगुलर और स्कल्प्टेड आपको इसका बोनेट देखने को मिलेगा, बिल्कुल वैसा ही लग रहा है और काफी बढ़िया लग रहा है। इसमें एंगुलर लाइंस जो दे रखी हैं काफी अच्छी लग रही है मेरे हिसाब से, मुझे एटलीस्ट पर्सनली तो काफी अच्छा लग रहा है ये। अब देखिए यहाँ पे एक चीज बड़ी ही कंफ्यूजिंग है, इसमें जो है टर्न इंडिकेटर्स आपको देखने को मिल जाएंगे साइड पोर्शन पे, लेकिन जो हमने ऊपर स्पाई शॉट देखा था उसमें आप साफ तौर पर देख पा रहे थे कि ORVMs के ऊपर आपको टर्न इंडिकेटर दे रखा है, तो ये चीज मेरे ख्याल से थोड़ा सा कंफ्यूजिंग यहाँ पे बनी हुई है। इसके अलावा दोस्तों हमें इस स्पाई शॉट में कोई ऐसी खास चीज नहीं दिखाई दे रही है जिसके बारे में कुछ और एक्स्ट्रा डिस्कस किया जाए। तो बस ये दो स्पाई शॉट थे मेरे पास जो कि मैं आपके साथ शेयर करना चाहता था और इनके बारे में आपको अपडेट देना चाहता था। तो अब देखिए अगर कुछ बात करी जाए इस kia sonet के बारे में तो यहाँ पे आपको बता दूं कि ये CMF A+ modular platform पर डिजाइन की गई है, जिसपे आपको काइगर भी देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा जो ट्राइबर MPV है वो भी इसी पर डिजाइन और डेवलप की गई है। इसके अलावा आपको बताना चाहूंगा ये जो किया की सोनेट आने वाली है इसमें आपको IMT भी देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे एक चीज आपको बता दूं कि Hyundai Venue जो है वो इंडिया में पहली गाड़ी बन चुकी है जिसमें आपको IMT transmission देखने को मिलता है। हालांकि अगर थोड़ा सा लेट हो जाती Hyundai Venue तो आपको सबसे पहली गाड़ी इंडिया में देखने को मिलती किया की सोनेट विद IMT transmission. अब फाइनली दोस्तों वीडियो के लास्ट पार्ट में मैं तीन चीजें मेन आपके साथ डिस्कस करना चाहूंगा, इसके इंजन से रिलेटेड, प्राइस से रिलेटेड और लॉन्च डेट से रिलेटेड। तो सबसे पहले अगर बात करी जाए इंजन के बारे में तो इसमें आपको BS6 compliant engine देखने को मिल जाएगा जो कि Hyundai Venue वाला ही है, और इसमें आपको तीन पावर ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। पहला होगा 1.2 लीटर्स का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन जो कि आपको ऑलमोस्ट प्रोड्यूस करके देगा 82 bhp की पावर और 114 Nm का टॉर्क, और इसमें आपको मिल जाएगा 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन। अब जो दूसरा इंजन ऑप्शन आपको मिलेगा वो होगा 1.5 लीटर्स का डीजल इंजन ऑप्शन। इसमें ट्रांसमिशन की बात करी जाए तो 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन देखने को मिलेगा, और ये अगर इसके पावर आउटपुट्स की बात करी जाए तो ये ऑलमोस्ट 100 bhp की पावर और 240 Nm का टॉर्क जनरेट कर पाएगा।
इसके अलावा जो फाइनली तीसरे इंजन ऑप्शन की बात करी जाए, जो सबसे पावरफुल इंजन होगा वो होगा 1.0 लीटर्स का टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन और ये आएगा, इसमें आपको ट्रांसमिशन देखने को मिल जाएगा 6 स्पीड मैनुअल और 7 स्पीड DCT। और अगर इसके पावर आउटपुट्स की बात करी जाए तो ये ऑलमोस्ट 118 bhp की पावर और 172 Nm का टॉर्क जनरेट कर पाएगा। तो दोस्तों ये तीन इंजन ऑप्शंस आपको इसमें देखने को मिल जाएंगे। और अगर IMT की बात करी जाए तो वो केवल और केवल एक्सक्लूसिव है टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन के साथ। अब देखिए दोस्तों, अगर बात करी जाए इसके लॉन्च से रिलेटेड तो यहाँ पे आपको बताना चाहूंगा कि मेरे जो कई व्यूअर्स हैं उन्होंने मुझे पर्सनली कमेंट करके ये बताया है कि इसका जो लॉन्च है वो कई डीलरशिप्स पे बताया जा रहा है कि सितंबर में हो जाएगा। तो मेरे ख्याल से मैं उनकी बात को एकदम सच मानूंगा और सितंबर में इसको मान के चल रहा हूँ कि लॉन्च हो जाएगी ये पूरी तरीके से। इसके अलावा फाइनली अगर बात करी जाए इसके प्राइस से रिलेटेड तो अभी तक ऐसा लग रहा है कि 7-7.5 लाख रुपए के आसपास इसको लॉन्च किया जा सकता है। और अगर प्राइस इससे ज्यादा हुई तो मेरे ख्याल से काफी डिसअपॉइंटिंग बात होगी, क्योंकि अब तक जो हमें इसके बारे में रिलेटेड प्राइस से इंफॉर्मेशन मिलती आई है उससे यही पता चल रहा है कि 6.5, 7 लाख, 7.5 लाख रुपए तक इसका प्राइस स्टार्ट हो सकता है। तो दोस्तों ये थी सारी इन्फॉर्मेशन, नए दो अपडेट्स थे जो कि मैं आपके साथ शेयर करना चाहता था kia sonet से रिलेटेड। और इस वीडियो में हमने डिस्कस किया दोनों ही स्पाई शॉट्स जो मेरे पास नए आए थे वो आपके साथ डिस्कस किए। इसके अलावा मैं आपके लिए कल एक और वीडियो लाऊंगा जिसमें इसके बेस वेरिएंट का हमारे पास इंटीरियर पूरी तरीके से एकदम सामने आ चुका है। इसका फ्रंट जो इंटीरियर है वो आपको देखने को मिल जाएगा, जिसमें डैशबोर्ड इसका सामने एकदम क्लियर देखने को मिलेगा। अब दोस्तों आप लोग मुझे बताइएगा कि आप लोग क्या सोचते हैं kia sonet के बारे में नीचे कमेंट बॉक्स में, और अगर आपके पास कोई भी क्वेश्चन या फिर सजेशन है मेरे लिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों फाइनली अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। इसके अलावा चलिए finally at last, thank you for watching, drive safe and until next video, good bye.